Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Yuma Pro Android Wilephone में आप जोए Color Correction Setting को Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं और ये Color Correction Setting जोए Enable करने के बाद यह setting कैसे काम करती है आज के इस वीडियो हम आपको detail में जांकारी देने वाला हूं तो चलिए यहाँ पर जो आप वीडियो को start कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने while phone में setting page open करना है ठीक है setting page open करेंगे तो setting page में नीचे आना है और यहाँ पर आपको यह option मिलेगा accessibility का accessibility है तो यह button आपको on हो जाएगा यानि कि आपकी setting enable हो जाएगी ठीक है अब मैं आपको यह setting काम कैसे करती है मैं अपने mobile phone के back page पे जाऊंगा तो यहाँ पर यह देखिए magnification color correction color inversion इन सभी का जो color है आइकन का color इन सभी का color देखिए थोड़ा सा डल हो गया है तो यहाँ पर मैं इनेबल करते है तो यह आपके पूरे mobile system पे setting apply हो जाती है मैं आपको दिखा जाता हूँ यह देखिए मेरे mobile phone की wallpaper का color भी थोड़ा सा डार्क हो गया ठीक है और app icon इन सभी का color देखिए थोड़ा डार्क हो गया ठीक है तो यह setting कुछ इस तरीके से काम करती है इनेबल करने के बाद जहां कहीं भी आपके color होंगे उनका color जो है थोड़ा डार्क करते थी है इनेबल करने के बाद अब मैं आपको जो है इस setting को डूढ़ने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूं ठीक है आपके mobile phone में जो है setting page open करना है setting page में सब से उपर आपको search setting select करना है और इस setting को highlight करता है तो यह एक shortcut तरीका है इस setting को ढूढ़ने का आपके mobile phone में है